नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 8 जून 2022 के दैनिक क्विज प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस समाचार पत्र तथा पीआईबी से संबंधित प्रमुख समाचारों के आधार पर प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको अभ्यास के लिए दिए जाएंगे। इसी के साथ साथ विगत वर्षों में UPSC के द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हम आपको अभ्यास के लिए देते हैं और अंत में आज के तथ्य की प्रमुख रूप से चर्चा करते हैं। आज के दैनिक क्विज को प्रारंभ करने से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। BYJU'S Exam Prep IAS के द्वारा संचालित नॉलेज सीरीज के संबंध में प्रमुख जो विषय हैं वो आप यहां से देख सकते हैं। इसकी शुरुआत 6 जून से हो चुकी है, जहां पर भारत में हरित क्रांति के संदर्भ में प्रमुख रूप से चर्चा की गई थी और इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए नाटो के संदर्भ में भारत में जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, सूचना का अधिकार, साथ साथ औद्योगिक क्रांति और भारत में रामसर स्थल, इसके संदर्भ में चर्चा की जा चुकी है। आगामी जो सत्र है उसे गुरुवार को कल सुबह 11 बजे जर्मनी के एकीकरण और 2 बजे वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के संदर्भ में किया जाएगा। आप सभी अभ्यर्थी इसमें लाइव रूप में भाग लें, क्योंकि इस सत्र के माध्यम से हम अलग-अलग विषय आपको विस्तार से समझाते हैं। साथ-साथ इस सत्र के अंत में जो भी संबंधित प्रश्न होते हैं आपके, उनको भी लाइव रूप में उत्तर दिया जाता है। इसीलिए आप सभी अभ्यर्थी अधिक से अधिक संख्या में लाइव रूप में नॉलेज सीरीज में भागीदारी करें। दैनिक क्विज के पहले प्रश्न को हम देखते हैं। जनजाति विद्रोहों और उनसे संबंधित व्यक्तित्वों के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। यहाँ पर युग्मों में एक तरफ आदिवासी विद्रोह और दूसरी तरफ व्यक्तित्व दिए गए हैं। उनका सही मिलान पता करके जो जो युग्म सही है वो बताना है। पहला, 1830 का खासी विद्रोह तिरोट सिंह सही है। 1830 का कोल विद्रोह जिसका नेतृत्व बुद्ध भगत के द्वारा किया गया था, यह भी सत्य है। तीसरा, 1850 का संथाल विद्रोह जिसे सिद्धू मुर्मू के द्वारा संचालित किया गया था। यहाँ पर तीनों युग्म सही हैं। इस आधार पर हमारा उत्तर है सी, उपयुक्त सभी युग्म सत्य हैं। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह जी के द्वारा दिल्ली में राष्ट्रीय जनजाति अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया गया है। इस संस्थान के माध्यम से जनजातियों की संस्कृति और सभ्यता को संरक्षित करने के लिए प्रमुख रूप से प्रयास किए जाएंगे और उसके संदर्भ में यह भारत का प्रमुख संस्थान होगा। दूसरा प्रश्न, सतह स्तर के ओजोन प्रदूषक के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं? यह है, पहला, ओजोन एक द्वितीयक प्रदूषक है। दूसरा, पर्यावरण मंत्रालय द्वारा अधिसूचित नए वायु गुणवत्ता मानकों के अनुसार ओजोन के लिए सीमाएं क्रम से 1 घंटे और 8 घंटे के औसत मान के रूप में 100 और 180 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर है। इस प्रश्न को हल करने के पहले हम इसके संबंध में जो समाचार है वो देख लेते हैं, क्योंकि हमारा उत्तर वहीं से प्राप्त होगा। यहाँ पर केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा प्रमुख रूप से कहा गया है कि दिल्ली में ओजोन के संबंध में जो प्रदूषण है वो बढ़ा हुआ है। हम ध्यान रखें, ओजोन को एक द्वितीयक प्रदूषक माना जाता है क्योंकि इसके निर्माण के लिए कुछ परिस्थितियां आवश्यक होती हैं, तभी यह प्रदूषक के रूप में निर्मित होता है। प्रमुख रूप से वायुमंडल में उपस्थित नाइट्रोजन ऑक्साइड, इसी के साथ साथ विभिन्न प्रकार के वाहन में हाइड्रोकार्बन जब जलता है तो उसका जो अधजला भाग है, जो बिना जला हुआ भाग है, वह वायुमंडल में पहुंचता है और इस रूप में पहुंचे हुए जो गतिशील जैविक यौगिक हैं वह भी एक तरह से ओजोन के निर्माण के लिए उत्तरदायी हैं। साथ साथ सूर्य का प्रकाश, तो ये तीनों एक तरह से मिलकर वायुमंडल में ओजोन का निर्माण करते हैं। हम ध्यान रखें, तापमान के ज़्यादा बढ़ने की स्थितियों में प्रमुख रूप में माना यह जाता है कि ओजोन प्रदूषक के रूप में बढ़ता है और यह स्थिति दिल्ली में बढ़ी है। अगर हम ओजोन के मानक की बात करें तो प्रमुख रूप से मानक यह है कि अगर हम 8 घंटे के लिए बात करें तो 100 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर माना जाता है और एक घंटे के लिए अगर हम देखें तो यह मानक 180 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर लिया जाता है। लेकिन वर्तमान में जो मानक देखा जा रहा है दिल्ली में वह उससे आगे है। इस रूप में दिल्ली में प्रमुख रूप से माना जा रहा है कि ओजोन का प्रदूषण बढ़ा है। इस आधार पर अगर हम अपने उत्तर को देखें तो पहला विकल्प हमारा सत्य है, दूसरा विकल्प गलत है, क्योंकि ओजोन की सीमाओं की अगर हम बात करें तो एक घंटे के लिए 180 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर का विकल्प है और 8 घंटे के लिए प्रमुख रूप से 100 माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर का विकल्प है। इस रूप में अगर हम देखें तो दोनों यहाँ पर गलत मिले हुए हैं, इसलिए दूसरा कथन हमारा गलत हो जाता है। केवल पहला सत्य है। इस आधार पर हमारा उत्तर है ए, केवल एक सत्य है। आज के तीसरे प्रश्न को हम देखते हैं। भारत में ई कचरे के संबंध में निम्नलिखित कथन में से कौन सा या कौन से सही हैं या हैं। पहला, विगत दो वर्षों से भारत दुनिया का सबसे बड़ा ई कचरा उत्पादक बना हुआ है। दूसरा, भारत में उत्पादित ई कचरे का 90 प्रतिशत से अधिक का एकत्रीकरण और निपटान वैज्ञानिक तरीके से किया जाता है। इस प्रश्न के संदर्भ में उत्तर की चर्चा करने से पहले हम निम्न आलेख की चर्चा कर लेते हैं, जिसके आधार पर हमने यह प्रश्न पूछा है। अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कचरे की बात करें तो विश्व में पहले स्थान पर चीन है, उसके बाद यूएसए, तीसरे स्थान पर भारत है। इसी के साथ साथ भारत में जो भी आधिकारिक कचरा इकट्ठा किया जाता है उसका लगभग अगर हम छियानवे प्रतिशत देखें तो वह क्षमता केवल पश्चिम बंगाल में है। पिछले कई वर्षों के आंकड़े को अगर हम देखें तो भारत में जितना भी ई कचरा उत्पादित होता है उसमें मात्र लगभग 10 प्रतिशत के आसपास या उससे कम इकट्ठा किया जाता है और आधिकारिक रूप में उसका निपटारा किया जाता है। इस आधार पर अगर हम देखें तो पहला विकल्प गलत है, क्योंकि प्रथम स्थान पर चीन है, दूसरे स्थान पर यूएसए, तीसरे पर भारत। दूसरा कथन भी गलत हो जाता है, क्योंकि ई कचरे का जो उत्पादन हो रहा है उसका केवल 10 प्रतिशत के आसपास एकत्रीकरण और निपटान वैज्ञानिक रूप में होता है। दोनों कथन हमारे असत्य हैं, इसीलिए उत्तर हमारा है डी, ना तो एक ना ही दो। आज के चौथे प्रश्न को हम देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी शक्तियां राज्यसभा की हैं? पहला, किसी विषय को एक निश्चित समय के लिए राज्य सूची से संघ सूची में स्थानांतरित करने का अधिकार, पहला कथन सत्य है। दूसरा, अतिरिक्त अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन की सिफारिश करना, यह शक्ति भी राज्यसभा के अधिकार क्षेत्र में है। तीसरा, जब लोकसभा भंग हो जाती है तो राज्यसभा सीमित समय के लिए अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत आपातकाल की घोषणा कर सकती है। तीसरा कथन भी सत्य है, यह सीमित समय के लिए जो शक्ति है वो राज्यसभा के पास रहती है। तीनों कथन सत्य हैं, इसीलिए हमारा उत्तर है डी, एक, दो और तीन तीनों सत्य हैं। यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि आगामी 10 जून को चार राज्यों में प्रमुख रूप से 16 राज्यसभा की सीटों के चुनाव होंगे। इसके संदर्भ में जो प्रक्रिया है वो प्रमुख रूप से संचालित हो रही हैं। इसी आधार पर हमने राज्यसभा की विशेष शक्तियों के आधार पर आपसे प्रश्न पूछा है। दैनिक क्विज के दूसरे भाग में हम विगत वर्षों में UPSC के द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न आपको प्रैक्टिस के लिए देते हैं। आज हम 2019 में पूछा गया प्रश्न आपको दे रहे हैं। प्रश्न को देखते हैं। मनोरंजन के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, संवर्धित वास्तविकता यानी ऑगमेंटेड रियलिटी में एक नकली वातावरण बनाया जाता है जो भौतिक दुनिया से पूरी तरह से अलग होता है। ध्यान रखें, उससे मिलता जुलता है, पूरी तरह से अलग नहीं होता है। दूसरा, आभासी वास्तविकता यानी वर्चुअल रियलिटी में कंप्यूटर से ली गई छवियों को वास्तविक जीवन में इस्तेमाल होने वाली वस्तुओं या परिवेश के रूप में प्रक्षेपित किया जाता है। यहाँ अगर हम दूसरा कथन देखें तो यह भी गलत है। तीसरा, एआर यानी ऑगमेंटेड रियलिटी संवर्धित वास्तविकता की दुनिया में हर किसी को व्यक्तिगत रूप से प्रवेश करने की अनुमति है और यह स्मार्टफोन या पीसी यानी पर्सनल कंप्यूटर के कैमरे के उपयोग के अनुभव को बेहतर बनाता है। तीसरा कथन सत्य है। चौथा, वर्चुअल रियलिटी आभासी वास्तविकता संसार को पृथक कर देता है और व्यक्ति को एक अलग धरातल पर ले जाकर उसे पूर्ण निमग्नता का अनुभव प्रदान करता है। इस रूप में चौथा कथन भी सत्य है। तीन और चार सत्य है। इस रूप में हमारा उत्तर हो जाता है बी, केवल तीन और चार सत्य हैं। दैनिक क्विज के अपने तीसरे भाग में हम आज के तथ्य की चर्चा करेंगे और आज हम पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक के संदर्भ में प्रमुख रूप से चर्चा कर रहे हैं। अगर हम इस सूचकांक की बात करें तो यह द्विवार्षिक सूचकांक है जिसे 2002 से जारी किया जा रहा है। इसे Yale Center for Environmental Law and Policy और Columbia University Center for International Earth Science Information Network के सहयोग से वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा पर्यावरण स्थिरता सूचकांक के रूप में जारी किया जाता है। हम ध्यान रखें, यहाँ पर 11 अलग-अलग जो मुद्दों की श्रेणी है उसके आधार पर 40 प्रदर्शन संकेतक का उपयोग किया जाता है और अलग-अलग देशों को पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में रैंक दी जाती है। अगर हम 2022 के इस सूचकांक की बात करें, इसमें 180 देशों को रैंक दी गई है और इसका आधार है जलवायु परिवर्तन पर उनका प्रदर्शन, पर्यावरणीय स्वास्थ्य और पारिस्थितिकी तंत्र की जीवन शक्ति पर उनकी जो रैंक है वो प्रमुख रूप से आधारित है। हम ध्यान रखें, 2022 में ईपीआई में किसी देश को जो मौजूदा स्कोर है उसकी तुलना पिछले संस्करण से नहीं की जा सकती है, क्योंकि हम ध्यान रखें हर संस्करण में इस सूचकांक को मापने के लिए कार्यप्रणाली को बदल दिया जाता है और विज्ञान और मैट्रिक्स में जो नवीनतम प्रगति होती है उसके आधार पर नए डाटा सेट को तैयार करके यह सूचकांक बनता है। इसीलिए किसी भी देश की विगत वर्षों की रैंक की तुलना करना सही नहीं है। इस आधार पर यह कहा जाता है कि पुराने तरीकों के आधार पर जो भी गणना किया गया था सूचकांक का, वह नए तरीके से तुलना नहीं होना चाहिए। इसीलिए हर बार प्रमुख रूप से जो परिवर्तन किया जाता है तकनीक का इस सूचकांक को निकालने के लिए, इसीलिए अलग-अलग वर्षों के जो भी रैंक होती है उनकी तुलना नहीं होनी चाहिए। समय के साथ कोई देश कितना अच्छा प्रदर्शन करता है इसका आकलन करने के लिए उस देश के प्रोफाइल को देखने की आवश्यकता है। हाल के डाटा का उपयोग करके किसी भी देश का स्कोर एक तरह से देखा जाता है और पिछले एक दशक में उसका स्कोर क्या रहा है वह प्रमुख रूप से गणना करने की जरूरत है और उसकी आकलन करने की आवश्यकता है, तुलना करने की आवश्यकता नहीं है। हम ध्यान रखें, एक देश से दूसरे देश में जो भी सीमा पार पर्यावरणीय प्रभाव होते हैं उनको इस सूचकांक में एक तरह से मापा नहीं जाता है। यह इस सूचकांक की प्रमुख रूप से एक सीमा मानी जाती है जो इसकी एक कमी है। वर्तमान में जो पद्धति है वो किसी देश की अपनी सीमाओं के भीतर जो भी पर्यावरण का प्रदर्शन हो रहा है उसके आधार पर है, न कि बाहर से आयातित जो उत्पाद हैं जिसके माध्यम से नए तरह के प्रभाव उनके देश में आ सकते हैं वो एक तरह से यहाँ पर मापन नहीं किया जाता है। इसके संदर्भ में आगे परिवर्तन करने पर विचार किया जा रहा है। नए प्रकार के मॉडल और जो डाटा सेट आ गए हैं उनके अनुसार नया जो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक है वो जारी होगा, क्योंकि पूरी दुनिया आपस में जुड़ी हुई है और व्यापार के माध्यम से अलग-अलग जो हानिकारक एक तरह से उत्पाद हैं वो अलग-अलग देशों में पहुंचते हैं और पर्यावरणीय प्रभाव डालते हैं। तो इस रूप में जो आयातित एक तरह से भाग है वह भी पर्यावरणीय समस्याओं के लिए जिम्मेदार है। यह प्रमुख रूप से आगे आने वाले जो सूचकांक है उनमें बताया जाएगा। सामान्य तौर पर अगर किसी देश का स्कोर उच्च है इस सूचकांक में, इसका मतलब है सार्वजनिक स्वास्थ्य की वहां पर रक्षा हो रही है, प्राकृतिक संसाधनों को संरक्षित किया जा रहा है और ग्रीन हाउस गैस का जो उत्सर्जन है उसको कम करने के लिए लंबे समय से नीतियां और कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं। इसी के साथ साथ यह डाटा यह भी बताता है कि बिजली क्षेत्रों को डीकार्बनाइज करने के लिए ठोस कार्यक्रम इस देश के द्वारा उठाए गए हैं जहां पर स्कोर उच्च रहता है। साथ साथ पारिस्थितिकी तंत्र और मानव स्वास्थ्य के लिए जो भी अलग-अलग लाभ हैं, जलवायु परिवर्तन का मुकाबला करने की जो स्थितियां हैं वह यहाँ पर मजबूत हैं। तो इस रूप में इस देश का जो स्कोर है वो उच्च होता है। अगर हम तुलनात्मक रूप में देखें तो भारत और नाइजीरिया जैसे देश हैं जो दक्षिणी एक तरह से गोलार्ध के प्रमुख देश हैं, यहाँ पर रैंकिंग बहुत खराब है। इसका बड़ा कारण यह है कि इन देशों में हवा और पानी की जो गुणवत्ता है, जैव विविधता की बात करें या जलवायु परिवर्तन के मुद्दों पर प्राथमिकता प्रमुख रूप से नहीं है। साथ साथ स्थिरता के साथ जो भी प्रमुख रूप से ध्यान देने की यहाँ पर आवश्यकता है वह भी एक तरह से अनुपस्थित पाई गई है। इसी के साथ साथ अगर हम नेपाल और अफगानिस्तान की बात करें जिनकी रैंक नीची है, माना जा रहा है कि वहां पर नागरिक अशांति है जो एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि इन दोनों देशों के लिए इस सूचकांक में जो कम स्कोर है उसका प्रमुख कारण यह है कि वहां पर शासन की स्थिति बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है और उसको जिम्मेदार ठहराया नहीं जा सकता है क्योंकि उसका शासन पर उतना अच्छा नियंत्रण नहीं है। तो इस रूप में वहां पर समस्याएं हैं। अगर हम इस सूचकांक की बात करें तो 180 देशों के इस सूचकांक में भारत की जो रैंक है वो सबसे अंत में है।
अगर हम पड़ोसी देशों में देखें तो अफगानिस्तान की स्थिति इक्यासी है, श्रीलंका की 132, चीन की 160, नेपाल की एक सौ बासठ, पाकिस्तान की एक सौ छिहत्तर और बांग्लादेश की एक सौ सतहत्तर। अगर हम विश्व के पांच सबसे महत्वपूर्ण देशों की बात करें जो इस सूचकांक में टॉप फाइव पर हैं, तो पहले पर डेनमार्क, दूसरे पर यूके, तीसरे पर फिनलैंड, चौथे पर माल्टा और पांचवें पर स्वीडन। अगर हम कुछ प्रमुख मानकों की बात करें, जैसे अगर हम जैव विविधता की बात करें, भारत की रैंक 179 है। अगर हम संरक्षित क्षेत्रों की बात करें 177, जो भी प्रजातियां हैं उनके संरक्षण की बात करें 175, अगर वायु गुणवत्ता की बात करें 179, जो भी हमारी जलवायु नीति है उसमें 165। हमारे यहाँ जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो कितना एक तरह से गतिशील है या गतिमान है उसमें 178, जैव विविधता के जो भी निवास स्थल है उसके सूचकांक में 170। इसी के साथ साथ अगर हम पार्टिकुलेट मैटर 2.5 की बात करें उसमें 174, और जितना भी हमारे यहाँ वेस्ट मैनेजमेंट होता है यानी जो भी कचरा है उसका जो प्रबंधन है उसकी भी रैंक हमारे यहाँ एक सौ इक्यावन है। यह हमारा 8 जून 2022 का दैनिक क्विज है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के दैनिक क्विज हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S Exam Prep IAS Hindi को आप बहुत पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।